भुपेश बगेल जी के सरकार के समय 36 गड में 25,000 करोड रुपे का निवेश अडानी की कमपनी ने राजस्थान में अशोग गहलोड जी की सरकार थी 65,000 करोड 65,000 करोड रुपे का निवेश अडानी की कमपनी ने राजस्थान में अशोग गहलोड जी की समय उनके सरकार में क कर दियातो बंगाल में 35 हजार क्रोड रुपय का नीवेश है बंगाल में आपका साथ गाट है आंदर परदेश में साथ हजार करोड का निवेश है तमिल्नाडू में 45 interaction निवेश और राहुल जी आपने आज कहा कि अडानी के पीछे मोदी है तो हमारा भी सवाल है यदि आडानी के पीछे मोदी है तो क्या कारण है कि कॉंग्रेस के सरकार के समय भुपेश बगेल जी के सरकार के समय 36 गड़ में 25,000 करोड रुपे का निवेश अडानी की कमपणी ने किया क्यों लिया आपने 25,000 करोड रुपे का निवेश अडानी की कमपणी ने राजस्थान में अशोग गहलोड जी के समय उनके सरकार में किया था क्या कारण था करनाटक में जब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी और अभी भी कॉंग्रेस पार्टी की सिद्रमिया की सरकार है अडानी की कमपणी ने एक लाग करोड रुपए का निवेश करने का वादा किया था मैं अभी रिसर्च करके आया नहीं हूं कितने का निवेश हुआ है वो अभी हम निकाल लेंगे 36 गड़ में और बाकी राज्यों में तो हो गया है मगर करनाटक में एक लाग करोड का निवेश करने का वादा किया था बंगाल में 35,000 करोड रुपए का निवेश है बंगाल में आपका साठगाट है आंधर प्रदेश में 60,000 करोड का निवेश है तमिल नाडू में 4500 करोड क का निवेश है 19 ऑक्टोबर दो हजार 24 को अडानी फाउंडेशन ने रिवंतर एड़ी जो की तलेंगाना के मुख्य मंत्री हैं उन्हें 100 करोड रुपए उनके फाउंडेशन को डोनेशन दिया था काउसल विकास स्किल अपलिफ्टमेंट के लिए क्यों लिया था डोनेशन एक करप्ट व्यक्ति से आपने डोनेशन क्यों लिया आपकी सरकार ने डोनेशन क्यों लिया निवेश भी ने डोनेशन लिया 100 करोड का 23 जन्वरी दे होदो हजा में वो लीड करते हैं और तेलेंगाना की कॉंग्रिस की सरकार 12,400 करोड का M.O.U. साइन करती है आडानी ग्रूप के कमपनियों के साथ 12,400 करोड रुपए का राहुल जी कौन जवाब देगा क्या आप और एवन तरेड़ी अलग है क्या आप और अशोक गहलोत अलग है क्या आ आप ही को देना पड़ेगा